हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी ठीक होंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल में। अगर आप दिल्ली घूमने का प्लान बना रहे हैं तो इंडिया गेट और लाल किले के अलावा एक और डेस्टिनेशन है जो दिल्ली के प्रमुख आकर्षणों में से एक है और वह है LOTUS TEMPLE. दिल्ली के नेहरू प्लेस में स्थित लोटस टेंपल एक बहाई उपासना मंदिर है, जहां न ही कोई मूर्ति है और न ही किसी प्रकार की पूजा पाठ की जाती है। लोग यहां आते हैं शांति और सुकून का अनुभव करने। कमल के समान बने इस मंदिर की आकृति के कारण इसे LOTUS TEMPLE कहा जाता है। इसका निर्माण सन 1986 में किया गया था। यही वजह है कि इसे 20वीं सदी का ताजमहल भी कहा जाता है। भारतीय परंपराओं में कमल को शांति और पवित्रता के सूचक और ईश्वर के अवतार के रूप में देखा जाता है। मंदिर का वास्तु पर्शियन आर्किटेक्ट फरीबर्ज सहबा द्वारा तैयार किया गया था। दुनिया भर में आधुनिक वास्तुकला के नमूनों में से एक LOTUS TEMPLE भी है। इसका निर्माण बहा उल्लाह ने करवाया था, जो कि बहाई धर्म के संस्थापक थे। इसलिए इस मंदिर को बहाई मंदिर भी कहा जाता है। बावजूद इसके यह मंदिर किसी एक धर्म के दायरे में सिमट कर नहीं रह गया है। यहाँ सभी धर्म के लोग आते हैं और शांति और सुकून का लाभ प्राप्त करते हैं। इसके निर्माण में करीब एक करोड़ डॉलर की लागत आई थी। मंदिर आधे खिले कमल की आकृति में संगमरमर की 27 पंखुड़ियों से बनाया गया है, जो कि तीन चक्रों में व्यवस्थित है। मंदिर चारों ओर से नौ दरवाजों से घिरा है और बीचों बीच एक बहुत बड़ा हॉल स्थित है, जिसकी ऊंचाई 40 मीटर है। इस हॉल में करीब ढाई हजार लोग एक साथ बैठ सकते हैं। वर्ष 2001 की रिपोर्ट के मुताबिक इसे दुनिया की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली जगह बताया गया था। इस मंदिर में आप कैसे पहुँचे? यहाँ पहुँचने के लिए आप मेट्रो का प्रयोग कर सकते हैं। नेहरू प्लेस से कालकाजी मेट्रो स्टेशन पहुँचने के बाद पाँच मिनट में पैदल चलकर या फिर कोई रिक्शा करके आप यहाँ पहुँच सकते हैं।
LOTUS TEMPLE खुलने का समय गर्मियों के मौसम में सुबह नौ बजे से शाम को सात बजे तक खुला रहता है और सर्दियों में सुबह साढ़े नौ बजे से शाम को साढ़े पाँच बजे तक के लिए खुला रहता है। यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई एंट्री फीस नहीं ली जाती है। यहाँ पर आप फ्री में घूम सकते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're.